निसे धाग्या का कारण चितवन मा लाखों लिटर दूद खेर गोय कुशा, उत्पादित दूद बिक्री नहोदा चितवन का क्रिशक तथा ब्यवशाईले दैनिक ठुलो आर्थिक छेती बिहोर्नो परिकुशा चितवन का साथ वटा पाली का हरुमा उत्पादित 32 करोड रुपईया बराबर को 63 लाख लीटर दूद बिक्री नहोदा खेर गोय कुशा दैनिक सर्दर 3,15,000 लीटर दूद उत्पादन होदे आई पनी मिल्क होलिडे का कारण हप्तामा 3 दिन दूद मात्र बिक्री हुदा किसानले करोडव को छेती बिहोर्नो परिकुशो निसे धाग्या संगय डेड महीना भित्र जिल्लामा दूद उत्पादक सहकारीले 12 देखी 22 दिन समद दूद बिक्री गर्न सके का छेनन चितवन को राप्ती नगरपालीकामा रहेका छावटा दूद उत्पादक सहकारीले 12 दिनिक 30,000 लीटर दूद उत्पादन तथा संकलन करदा छा गय को 45 दिन मा सोर दिन दूद संकलन हुना सके न फल्सरूप राप्ती का किसान ले मात्रै 2,50 लाख रूपया नक्सानी बेहर नुपरे कुछ यसरे 12 बार्शिक 1,10 लाख लीटर दूद उत्पादन गरने राप्ती का किसान हरूले मात्रै 4,80,000 लीटर दूद फालनुपरे कुछ राप्ती नहर पालीका भरी पसुपर न गरने व्यवसाय किसा गरूले दैनिक 30,000 लीटर दूद 15 दिन समा नक्सानी बेहर नक्सानी बेहर नुपरे कुछ रोकियेको दूद संकलन कारिय बाट निर्वाह मुखिक किसान रव्यवसाय किसान हरू आर्थिक मार मा परेकाशन। ठुलो लगानी बैंको कर्जा दूद बिक्री रोकिनू र गाई बस्तुमा गरिने खर्च रोक्न नमिल्दा दुगद किसान आर्थिक रूपले धरासाय हुने अवस्था मा पुगेकाशन। सरकाले समस्यामा रहेका किसान लाई राहत को व्यवस्था गर्णू का साथे, उतपादी दूद लाई खपत गर्ण नया परिकार को ग्यान रसीब दिने तरफ ध्यान दिनू आवसेग्छ। चित्वन सहकर्मी दिलिप सर्मा को रिपोर्ट।